जय हिंद टू ऑल, जितने भी बॉयज़ एंड गर्ल्स और हमारे एक्स मैन और जितने भी हमारे देख रहे हैं वीडियोस को, जितने भी यंगस्टर नौजवान जो भरे हैं फॉर्म SSC GD का, उनका बहुत बड़ा एक डिमांड है वाला वीडियो है ये कि सर कट ऑफ कितना जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारा कुछ बताने वाला हूँ। सबसे पहले बता दूँ कि आपने जो पीडीएफ पब्लिश हुई थी, पब्लिश वीडियो निकाल लेना है, वो पीडीएफ निकाल लेना है, इसमें पेज नंबर 18 में आना है और 18 में आने के बाद रुक जाना है और मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनना है, अपना कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, क्योंकि आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि कितना कितना मार्क्स आपको लाना है। ध्यानपूर्वक सुने और ये बात को ध्यान रखें कि आप लोग जितने भी हो, जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन से हो या ओबीसी से हो, जनरल से हो या अदर कैटेगरी से हो या फिर एससी हो या एसटी हो, ध्यानपूर्वक सुनेंगे कितना किसको चाहिए, क्योंकि SSC GD में बहुत सारा ड्रीम जॉब होता है हमारे सभी युवाओं का। और मुझे आशा और उम्मीद है कि आप चैनल को प्यार जरूर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और नीचे दिए गए सब्सक्राइब को बटन जरूर दबाएंगे ताकि आपको ऐसे ही और भी आगे वीडियो मिलते रहे। देखिए यहाँ पे SSC GD में आपको बता दें अनरिजर्व जो आपका जनरल का है वो 30% है, ओबीसी को 25%, अदर कैटेगरी में आपका एससी एसटी को 20%। फॉर एग्जाम्पल अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ सुनिएगा, जैसे 16 का अगर 160, एक मिनट सुनिएगा ध्यानपूर्वक सुनिएगा, 160 मार्क्स का एग्जाम है जिसमें अगर आपका 30% जनरल को लाना है तो 30 डिवाइड बाय 100, यहाँ पे आपको 48 मार्क्स तो लाना ही लाना है। अगर आपको 48 मार्क्स लाने से आप पास हो जाएंगे, लेकिन मैं फिर से बताया अभी कि स्किप नहीं करना, बस पास होना ही इसमें इंपॉर्टेंट नहीं, आपको अपना राज्य का कट ऑफ भी क्लियर करना पड़ेगा। फिर से सुनिएगा ध्यानपूर्वक, ये आपका एक Passing मार्क्स है कि इतना परसेंट से आप पास होंगे अपना आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी जो आपका एग्जाम होने वाला है एसएससी का, SSC GD जितने भी एस्पिरेंट सुन रहे हैं ये बात पे ध्यान देंगे कि पास ही होना इंपॉर्टेंट नहीं है, कट ऑफ क्लियर करना होगा आपको अपने राज्य का। और अभी मैं इसके सेकंड वीडियो में लाऊंगा कि कट ऑफ कितना जाएगा आपके राज्य का। तो अभी मैंने ये बताया कि पास मार्क्स आपका इस, ये दिया हुआ है कि आपको इतना तो कम से कम पास होने के लिए चाहिए ही चाहिए, लेकिन पास होने से नहीं चलेगा। चलेगा क्या? नहीं चलेगा। ठीक है, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।